हेलो दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो मिठाई बनाने का कार्य करते हैं। इस वीडियो में दूध से बनने वाली मिठाइयों को ऑटोमेटिक कड़ाही और Boiler से कैसे बनाया जाता है, इसके बारे में दिखाया गया है। Steam Boiler से मावा कैसे बनता है, ये देखने के लिए वीडियो को पूरा देखें। अगर आप भी किसी प्रकार की मिठाई बनाने का कार्य करना चाहते हैं, जैसे मावा खोवा, पनीर, रसगुल्ला, कैंडी टॉफी, कलाकंद, बर्फी, बूंदी के लड्डू बनाना या गुड़ बनाने का प्लांट लगवाना चाहते हैं, या अपने बिजनेस को और अधिक ग्रो करने के लिए Steam Boiler व ऑटोमेटिक कड़ाही लगवाना चाहते हैं, तो हमसे संपर्क करें। Genius energy critical innovation private limited. दोस्तों, इस वीडियो में आज आपको मावा बनता हुआ दिखाया गया है। यह plant GCI steam boiler company के द्वारा लगाया गया है। इस प्लांट में Steam Boiler के साथ एक ऑटोमेटिक मैनुअल मावा बनाने वाली कड़ाही लगी हुई है। इन कड़ाहियों को एक साथ ऑपरेट कर सकते हैं। यह सेटअप आपके काम को आसान कर देता है और आपकी मेहनत को भी कम करता है। Steam Boiler की सहायता से आप अपना प्रोडक्शन बढ़ाकर अपने बिजनेस को और अधिक बढ़ा सकते हैं। इस प्लांट की सहायता से आप रोजाना 500 से 1000 लीटर तक दूध का मावा खोवा बनाकर अपना एक बिजनेस शुरू कर सकते हैं। हमारे पास एक कड़ाही से लेकर आप जितनी कड़ाही लगवाना चाहते उतनी कड़ाही का boiler setup उपलब्ध है। एक ऑटोमेटिक कड़ाही से आप 50 लीटर दूध का मावा सिर्फ एक घंटे में बना सकते हैं। हमारे इस Boiler में 100 लीटर दूध का मावा बनाने में सिर्फ 25 किलो लकड़ी लगती है। यह Boiler आपका ईंधन व प्रोडक्शन कॉस्ट दोनों की बचत करता है। हमारे इस Boiler में लगभग 50% ईंधन व 98% पानी की बचत होती है। इस Boiler में बार बार पानी चढ़ाने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि पानी फिटिंग के दौरान ही भरा जाता है, जो पाँच से छह साल तक चलता है। अगर आप भी Steam Boiler और कड़ाही लगवाना चाहते हैं तो नीचे दी गई जानकारी पर संपर्क करें और वीडियो को लाइक, शेयर, हमारे यूट्यूब चैनल को subscribe जरूर करें। धन्यवाद।